हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Amit Maheswari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस ट्रेनिंग वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे GST के बारे में। ये GST क्या है और GST के आने पर हमारे देश में व्यापारी को और सर्विस प्रोवाइडर को क्या लाभ और क्या हानियां होंगी। GST के आने पर कौन-कौन सी चीज़ें महंगी हो जाएंगी और कौन-कौन सी चीज़ें सस्ती हो जाएंगी। GST यानी Goods and Service Tax. दोस्तों, Goods and Service Tax को जानने से पहले हमारे देश की अर्थव्यवस्था में टैक्स के संरचना को थोड़ा सा समझ लेते हैं। हमारे देश में सामान्यतः दो तरह के टैक्स लगाए जाते हैं, एक direct tax और दूसरा indirect tax. Direct tax वो टैक्स होते हैं जिनका भुगतान आप प्रत्यक्ष रूप में सरकार को करते हैं, जिसे हम प्रत्यक्ष कर भी कहते हैं। जैसे इनकम टैक्स वो टैक्स है जो सीधा एक व्यक्ति गवर्नमेंट को पे करता है, इसीलिए इसको direct tax कहते हैं। इसके अलावा बहुत सारे टैक्सेस जो इनडायरेक्ट रूप में हम गवर्नमेंट को पे करते हैं, उन सभी को indirect tax या अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। हमारे देश की अर्थव्यवस्था का संचालन हमारे देश की कर प्रणाली पर निर्भर करता है, क्योंकि कर के माध्यम से ही सरकार को आय प्राप्त होती है और सरकार जो कर से आय प्राप्त करती है उसको सार्वजनिक सुविधाएं प्रदान करना, देश की सुरक्षा और देश के आर्थिक विकास में उसका प्रयोग करती है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कर प्रणाली की मार सीधा एंड यूजर पर पड़ती है, क्योंकि अर्थव्यवस्था में लगभग 17 से 20 तरह के टैक्स लिए जाते हैं और हम अपनी आय का 30 से 35% कर में भुगतान कर देते हैं। आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हम जो आय कमाते हैं उस पर हम इनकम टैक्स देते हैं। इसका मतलब इनकम कमाने के बाद जो हमने टैक्स का भुगतान कर दिया वो हमारी इनकम आफ्टर टैक्स हो गई, मतलब उस आय पर हम कर पहले से दे चुके हैं। लेकिन जब हम उस आय का प्रयोग अपने सुविधाओं को पूरा करने के लिए, अपनी वस्तुओं को खरीदने के लिए करते हैं, तो दोबारा से हम टैक्स का भुगतान करते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए आप बाजार से कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, आपने एक शॉपिंग मॉल से एक शर्ट खरीदा। जब आप शर्ट खरीदते हैं, जो इनकम जिस पर आप पहले से टैक्स पे कर चुके हैं वो टैक्स पे करने की बाद की इनकम है, लेकिन जब भी आप प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसके लिए आप VAT, सेल्स टैक्स पे करते हैं, जबकि आपकी इनकम पहले से ही टैक्स कटने के बाद आपको प्राप्त हुई है, परंतु उस बची हुई आय पर भी आप दोबारा से टैक्स पे करते हैं, जिसको हम indirect tax कहते हैं। ठीक इस तरह से उस बची हुई आय से आप बहुत सारी सर्विसेज का प्रयोग करते हैं, उस पर भी आपको टैक्स का भुगतान करना पड़ता है। उदाहरण के लिए आप यदि घर के टेलीफोन का भुगतान करते हैं उस पर आप Service Tax पे करते हैं, आप क्रेडिट कार्ड का भुगतान करते हैं उस पर आप Service Tax पे करते हैं, यदि आप मूवी देखने जाते हैं तो आप एंटरटेनमेंट टैक्स पे करते हैं। इसका मतलब शुद्ध आय प्राप्त करने के बाद भी आपको कई बार टैक्स दिया जाना पड़ता है।
हमारी अर्थव्यवस्था में एक व्यक्ति लगभग 30 से 35 परसेंट इनकम टैक्स के माध्यम से, चाहे वो direct tax हो या इनडायरेक्ट टैक्स हो, सरकार को भुगतान करता है। जब किसी भी देश में बहुत अधिक इनडायरेक्ट टैक्स पे करने पड़ते हैं, उसकी वजह से वस्तुओं और सेवाओं की कीमत बढ़ती जाती है और कई बार तो ऐसा देखा गया है कि वही समान टैक्स हर एक राज्य में अलग दर से लगाए जाते हैं, जिसके कारण एक वस्तु एक राज्य में सस्ती होती है जबकि दूसरे राज्य में उसका मूल्य थोड़ा महंगा होता है। इस टैक्स की मार से बचने के लिए भारत सरकार ने एक टैक्स का निर्माण किया जिसका नाम है GST, goods and services tax. अब ये GST क्या है और GST के आने पर व्यापारी को क्या लाभ होगा, एंड यूजर को क्या लाभ होगा, सर्विस प्रोवाइडर को क्या लाभ होगा और किस तरह से हमारी कर प्रणाली काम करेगी। दोस्तों, आज से 17 साल पूर्व पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने सन 2000 में GST की नींव रखी। ये GST की नींव रखने का उद्देश्य यह था कि पूरे देश में, पूरी अर्थव्यवस्था में कीमत की समानता हो और किसी भी व्यक्ति पर कर का बहुत अधिक भार न पड़े और साथ ही साथ कर की चोरी को आसानी से रोका जा सके। GST के लागू होने पर बहुत सारे टैक्स खत्म हो जाएंगे और हम एक ही कर प्रणाली के अंतर्गत कार्य करेंगे और यह टैक्स प्रणाली न केवल एक राज्य में बल्कि पूरे भारत में समान रूप से काम करेगी। इसका मतलब जो वस्तु आपको दिल्ली में जिस मूल्य पर प्राप्त हो रही है, उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, नेपाल, भारत के हर राज्य में वो वस्तु आपको समान टैक्स का भुगतान करके समान कीमत पर उपलब्ध होगी। भारत में कुछ ही दिन पहले Rajya Sabha और लोकसभा में पूर्ण बहुमत के साथ GST bill पास हुआ। GST का उद्देश्य पूरे भारतवर्ष में एक समान कर प्रणाली का निर्माण करना है। आज पूरे विश्व में 165 से अधिक देश GST का अनुकरण करते हैं, इसीलिए वहां पर वस्तु और सेवाएं अन्य देशों की तुलना में सस्ती होती हैं। इसीलिए GST के लागू होने से पूरा देश सिंगल टैक्स प्रणाली के अंतर्गत आ जाएगा, जिसका लाभ हमारे देश के प्रत्येक नागरिक को होगा। आइए अब बात करते हैं कि GST के आने पर नागरिक को लाभ होगा या हानि, वस्तुएं महंगी होंगी या सस्ती, सेवाएं महंगी होंगी या सस्ती। टैक्स के विशेषज्ञ व जानकार ये मानते हैं कि जहां अर्थव्यवस्था में एक व्यक्ति को लगभग 30 से 35% का टैक्स का भुगतान करना पड़ता था, अब वो टैक्स का भुगतान 18% आ जाएगा, अर्थात 17 से 18% की बचत प्रत्येक व्यक्ति टैक्स के माध्यम से कर पाएगा। समान रूप से GST लागू होने के बाद भी बहुत सारी वस्तुएं और सेवाएं सस्ती हो जाएंगी, जबकि बहुत सारी वस्तुओं व सेवाएं महंगी हो जाएंगी। जैसे पैकेजिंग गुड्स में पहले चार से पाँच परसेंट ड्यूटी लगती थी, लेकिन यदि पैकेजिंग बिजनेस GST के अंतर्गत आएगा तो टैक्स का भुगतान अट्ठारह प्रतिशत करना होगा। इसका मतलब आने वाले समय में पैकेजिंग इंडस्ट्री का मटेरियल लगभग अट्ठारह परसेंट महंगा हो जाएगा। इसका मतलब आने वाले समय में पैकेजिंग इंडस्ट्री का मटेरियल चार प्रतिशत की जगह अट्ठारह प्रतिशत टैक्स के दायरे में आएगा, जिससे उसकी कीमत लगभग चौदह प्रतिशत पहले की अपेक्षा महंगी हो जाएगी। ठीक इसी तरीके से कपड़े भी पहले की अपेक्षा महंगे हो जाएंगे, क्योंकि कई राज्यों में कपड़ों पर दो से लेकर पाँच प्रतिशत का टैक्स होता था। जब GST लागू होगा तो ये टैक्स अट्ठारह प्रतिशत हो जाएगा, मतलब पहले की अपेक्षा कपड़े और अधिक महंगे हो जाएंगे। Mobile services, credit card, telephone bill की सर्विसेज पहले की अपेक्षा महंगी हो जाएंगी, क्योंकि पहले इन पर पंद्रह परसेंट Service Tax लगाया जाता था, लेकिन GST आने पर यह प्रतिशत अट्ठारह हो जाएगा, तो अतिरिक्त तीन प्रतिशत का भार व्यापारी और एंड यूजर के ऊपर पड़ेगा। वस्तुओं और सेवाओं पर अलग-अलग तरीके से लगने वाले कर समाप्त करके GST को इंप्लीमेंट किया जाएगा। GST को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, cgst, sgst और igst। फ्रेंड्स, अगली वीडियो में हम बात करेंगे cgst, sgst और igst का प्रावधान किस तरह से बनाया जाएगा। साथ ही साथ प्रत्येक मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर को किस तरह से अपनी बुक्स को मेंटेन करना होगा, किस तरह से उनकी रिटर्न फाइल करनी होगी, किस तरह से cgst, igst, sgst को मेंटेन करना होगा। और यदि आप इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में अपना सवाल ज़रूर लिखें। लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करने के लिए मेरी टीम से संपर्क करें और अपने राज्य में ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराने के लिए मेरी टीम को कांटेक्ट करें। अपने व्हाट्सएप और फेसबुक के माध्यम से इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मैं डॉक्टर Amit Maheswari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं।